नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे भौतिक विज्ञान के पहले टॉपिक को हम देखेंगे जिस पर हमने थ्योरी का भी वीडियो अपलोड कर दिया यूनिट एंड डायमेंशन पर, और हम अकॉर्डिंग टू एनटीपीसी के सिलेबस के हिसाब से चल रहे हैं। जो भी एनटीपीसी के सिलेबस में है उसी को हम देख रहे हैं, पॉइंट टू पॉइंट देख रहे हैं। और हमारा दो क्लास चलेगा, एक थ्योरी का क्लास चलेगा और सेम टॉपिक का आपको ऑब्जेक्टिव का भी क्लास देखने को मिलेगा, जहां पे हम Railway NTPC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को देखेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी देखेंगे। तो दोनों क्लास को आप जरूर देखिएगा। इसी तरह जैसे आपको जीएस का क्लास मिल रहा है वैसे ही आपको gk का भी क्लास मिलेगा, जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी सभी कुछ को हम कवर करेंगे, ठीक है। तो ये जो क्लास का टाइमिंग होगा सुबह छः बजे मैं रखूँगा एमसीक्यू के लिए और शाम छः बजे रखूँगा क्लास मतलब ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है ना। तो दोनों क्लास को आप अटेंड कीजिएगा, आप लोग को बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो चलिए पहले टॉपिक को हम देखते हैं। पहला टॉपिक आपसे क्या पूछा गया है कि डैश, यहाँ पूछा गया डैश से लेके, आप लोग को मैंने थ्योरी क्लास में बताया होगा, अगर आपने थ्योरी क्लास अटेंड किया होगा तो उसमें इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पता है। डैश से लेके सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई क्या कहलाती है, तो इसका यहाँ देखिए सर्कल भी किया हुआ है, तो इसका दूरी क्या कहलाती है, एस्ट्रियो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहलाती है, ठीक है। मतलब पृथ्वी से सूर्य तक की दूरी को कहते हैं एस्ट्रोनॉमिकल दूरी कहते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ देखिए, यहाँ डिस्क्रिप्शन है, आप लोग को पता होगा एस्ट्रोनॉमिकल दूरी, दूरी मैंने आप लोग को समझाया था कि एस्ट्रोनॉमिकल दूरी होता क्या है। तो one light year equal to में कितना होता है, nine point four six into ten to the power fifteen, एक प्रकाश वर्ष, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिएगा फिगर के माध्यम से आपको एस्ट्रोनॉमिकल दूरी समझाया गया है कि वन एस्ट्रोनॉमिकल दूरी कितना होता है, पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी को कहते हैं वन एस्ट्रोनॉमिकल दूरी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वेक्टर, यहाँ पूछा गया है कि वेक्टर कौन सी राशि है इनमें से, चारों ऑप्शन में से, वजन, तापमान, वेग और लंबाई। तो आपको पता है कि वेक्टर के पास डायरेक्शन होता है, किसी डायरेक्शन में वेक्टर जो होता है ना, मतलब डायरेक्शन होता है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, उसके पास डायरेक्शन होता है, क्योंकि इनिशियल माइनस फाइनल होता है, v माइनस you होता है ना डिस्प्लेसमेंट। आप लोग को मैंने बताया होगा कि ए से बी तक जाना है, ठीक है, तो अगर ए से बी तक जाते हैं तो डिस्प्लेसमेंट होगा, अगर बी से वापस ए के पास आ जाते आते हैं तो डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो डिस्प्लेसमेंट होने के लिए ऑब्जेक्ट का जो प्लेस है वो चेंज होना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा, डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, वेग का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम होता है, ठीक है ना। आगे देखिएगा, निम्न में से कौन सा एक वेक्टर क्वांटिटी है, सेम क्वेश्चन पूछा है, तो ऑप्शन नंबर डी फिर से आंसर हो जाएगा वेग है, और इसका डिस्क्रिप्शन हमने पहले देख लिया है, और ये सभी एनटीपीसी 2016 में पूछे गए क्वेश्चन है। आगे देखिएगा, फ्रेम के संदर्भ में जो समय का फंक्शन है वह एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर है, उसे क्या बोलते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, वेग बोलते हैं, ठीक है ना।
इसके थ्योरी को देखते हैं, इसके आंसर को देखते हैं। एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर क्या होती है? वेग होती है। मतलब change in velocity is called displacement. किसी वस्तु का वेग दी हुई दिशा में प्रति इकाई समय में उसके द्वारा चली गई दूरी होती है। वेग इक्वल टू में क्या होती है? मैंने बताया था चेंज इन डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। अब ये देखिए वेग, वेलोसिटी और समय के बीच में ग्राफ बनाया हुआ है, ठीक है। तो exam में इस ग्राफ को देख लीजिएगा, क्योंकि exam में ग्राफ चार ग्राफ दिए होंगे, आपको पूछेगा कि कौन सा ग्राफ सही है, ठीक है ना। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव, मास प्रति यूनिट वॉल्यूम क्या होता है? तो मास प्रति यूनिट वॉल्यूम क्या होता है? घनत्व होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसके थ्योरी को देख लेते हैं। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी देखते हैं। दबाव, दाब को नापा जाता है किसमें? तो दाब को नापा जाता है ऑप्शन नंबर सी, बल अपॉन में क्षेत्रफल। मतलब जो प्रेशर होता है ना, फोर्स अपॉन में एरिया होता है, ठीक है, उससे आपने निकाल लिया इस क्वेश्चन का आंसर। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा प्रेशर का एसआई यूनिट क्या होता है? न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है, पर मीटर स्क्वायर होता है, जिसे पास्कल भी कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, प्रेशर का एसआई यूनिट क्या होता है? पास्कल। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन, दाब की एसआई यूनिट क्या होती है? तो दाब की एसआई यूनिट क्या होती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आप लोग बताइएगा। तो दाब की एसआई यूनिट अभी बताया था ना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अभी मैंने ऊपर इस चीज को समझाया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, वर्ग मीटर स्क्वायर, वही चीज हो गया। उसके बाद इनमें से विषम आपको छांटना है, तो गति, संवेग, विस्थापन और वेग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि बाकी सब क्या है ना, वेक्टर क्वांटिटी है और ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, इसलिए अलग हो जाएगा। सदिश राशि मतलब क्या होता है? वेक्टर क्वांटिटी, जिसके पास डायरेक्शन होता है और result भी होता है, ठीक है ना। अदिश राशि आप लोग को पता चल गया, स्केलर क्वांटिटी होता है ये, जिसके पास केवल result होता है, डायरेक्शन नहीं होता है। निम्न में से कौन सा एक समूह से संबंधित नहीं है? तो गति, समय, गति, समय, द्रव्यमान और एक्सेलरेशन। तो देखिएगा यहां पे सही आंसर क्या हो जाएगा? समय, ठीक है ना, समय हो जाएगा, क्योंकि जो गति होता है, द्रव्यमान होता है, मास होता है और त्वरण होता है। समय की इकाई पद्धति एम के एस, देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एम के एस, सी जी एस और एफ पी एस में सेकेंड ही होती है, जबकि और सभी क्या हो जाते हैं ना, परिवर्तित हो जाते हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये तीनों आपको जानना होगा कि ये तीनों पद्धति क्या होता है। थ्योरी क्लास में मैंने बहुत अच्छे से बताया, तो देख लीजिएगा। पानी का घनत्व क्या होता है? तो पानी का घनत्व होता है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, आ, पानी का घनत्व हजार किलो पर घन मीटर क्यूब, मतलब घन मीटर क्यूब हो जाएगा, घन मतलब क्यूब ही होता है। उसके बाद देखिए घनत्व क्या होता है? पदार्थ का द्रव्यमान, मतलब द्रव्यमान मतलब मास अपॉन में वॉल्यूम। घनत्व क्या होता है? मास अपॉन में वॉल्यूम।
अब देखिए बर्फ का कितना घनत्व होता है, बर्फ बर्फ का घनत्व होता है 920, पानी का बता दिया मैंने 1000, लोहा का सात सौ, सात हजार आठ सौ और यहाँ पे हो जाएगा 13600, मरकरी का सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है ना। आगे देखिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट है तो इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, याद करके जाइएगा। क्वेश्चन नंबर 11, गैलन सामान्यतः डैश इस्तेमाल किया जाता है, मतलब कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, आयतन को मापने में। ये आप लोग को पता होगा कि गैलन को आयतन को मापने में यूज किया जाता है, मतलब वॉल्यूम को मेजरमेंट करने में। अब यहाँ देखिएगा, गैलन सामान्यतः द्रवों के आयतन को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वन यूएस गैलन का वैल्यू आपको याद होना होगा 3.785 लीटर, और एक बैरल में कितना बयालीस यूनिट है, बयालीस यूएस गैलन होता है, और वन बैरल में कितना होता है 159, आपको एग्जाम ऑप्शन में दिया होगा तो भी लगा सकते हैं, ठीक है ना, लीटर। वन बैरल इक्वल टू में 159 लीटर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब दोस्तों हम कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं जो कि यूपीएससी और पीसीएस लेवल के क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इस क्वेश्चन को भी हम देख लेते हैं। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक बचा उसे भी हम देख लेंगे। तो चलिए अभी हम देख लेते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि शक्ति का एसआई यूनिट क्या होता है। तो शक्ति का एसआई यूनिट हर्ट्ज होता है, वोल्ट होता है, वॉट होता है या न्यूट्रॉन होता है। तो आप लोग को पता है कि शक्ति किसमें मेजर किया जाता है, वॉट में। अब इसके थ्योरी को देखते हैं तो शक्ति को क्या बोलते हैं, डब्ल्यू अपॉन में टी बोलते हैं, और एसआई यूनिट क्या होता है, वॉट होता है, जो कि जूल प्रति सेकंड के बराबर हो सकता है। कार्य का क्या होता है, जूल होता है, टाइम का सेकंड होता है, तो इसका जो यूनिट बन जाएगा जूल प्रति सेकंड बन जाएगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन को अगर हम देखें तो बीपीएससी का क्वेश्चन है ये, और यहाँ पूछा गया कि विद्युत शक्ति की इकाई क्या होती है, एम्पियर, वोल्ट, कुलम्ब, what. अभी मैंने बताया कि वॉट होती है ना, और इसके बारे में मैंने आप लोग को बता दिया थ्योरी। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, बल का मात्रक क्या होता है। तो सभी को पता है कि बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इसके बारे में कुछ जान लेते हैं, स्टैटिकल पॉइंट को अभी हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा है, बल का एसआई यूनिट न्यूटन या केजी के किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, और बल द्रव्यमान गुना में त्वरण त्वरण होता है। किसी वस्तु पर लगा बल वस्तु के द्रव्यमान और उसमें उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। तो ये आप लोग को पता है कि according to Newton second law of motion यही होता है, एफ इक्वल टू में एम इंटू में ए होता है। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर तीन के बाद हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। क्वेश्चन नंबर चार में क्या पूछा गया है कि कार्य का मात्रक क्या होता है। तो कार्य का मात्रक क्या होता है आप लोग सभी को पता है, जूल। अभी पहले हमने कुछ देर पहले देखा था तो जूल होता है ना कार्य का मात्रक। और इसके बारे में जो थ्योरी है पूछा है उसको देख लेते हैं। जब किसी वस्तु पर बल लगाकर विस्थापन विस्थापन उत्पन्न किया जाता है तो बल फोर्स द्वारा किया गया वर्क बल तथा बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। कार्य एक अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है, इसका मात्रक न्यूटन मीटर मीटर है जिसे जूल कहते हैं। जूल ऊर्जा की मात्रा होती है, मात्रक होती है, ठीक है, ये आप लोगों को पता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि आवृत्ति क्या होती है। तो आवृत्ति किसमें मापा जाता है? तो आवृत्ति को किसमें, फ्रीक्वेंसी, तो आप लोगों को पता है कि हर्ट्स में मापा जाता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को पता है बीपीएससी के लेवल में पूछा गया है, मतलब 2018 में। इसका डिस्क्रिप्शन देखिएगा, आवृत्ति का एसआई मात्रा क्या होता है, हर्ट्स होता है। और मनुष्य, सामान्य मनुष्य का जो सुनने की क्षमता होती है वो 20 हर्ट्स से लेके 20,000 हर्ट्स आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकने में सक्षम होती है। हर्ट्स में मापा जाता है क्या? तो हर्ट्स में मापा जाता है क्या? ऑप्शन नंबर ए फ्रीक्वेंसी, मतलब आवृत्ति को हर्ट्स में मेजर किया जाता है। चलिए आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन, चालक की विद्युत विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या है? तो चालक की विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या होती है? अब यहाँ देखिएगा, यहाँ इन चारों ऑप्शन में से कुछ नहीं होगा। कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ कुछ क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, तो ये एमपी के पीसीएस exam में पूछा गया है। तो चलिए हम देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर। यहाँ पे दिया हुआ है इसका डिस्क्रिप्शन, किसी पदार्थ की इलेक्ट्रिक रेजिस्टिविटी से उस पदार्थ का विद्युत धारा के प्रभाव का विरोध करने की क्षमता का पता चलता है। कम प्रतिरोध वाले पदार्थ आसानी से विद्युत आवेश को चलने देते हैं। इसकी एसआई इकाई ओम मीटर है और इसको रो से, इस चीज को क्या बोला जाता है, रो बोला जाता है। और इसका फॉर्मूला होता है आर इंटू में एरिया बाई लेंथ। और यहाँ पता है आर क्या हो जाएगा, प्रतिरोध हो जाएगा, रेजिस्टेंस हो जाएगा, आई पता ही है धारा हो जाएगा, और ए भी पता है सरफेस एरिया हो जाएगा। और धारिता कैपेसिटांस मतलब ये होना चाहिए इसका सही आंसर, ठीक है ना। और यहाँ पे बताया गया है कि क्या क्या ऑप्शन दिया गया था, तो देख लीजिएगा सभी ऑप्शन को बताया गया है कि ये चारों ऑप्शन क्या है, गलत है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ को। प्रकाश वर्ष मैंने बहुत अच्छे से बताया, तो ये किसका यूनिट होता है, दूरी का, तो ये आप लोगों को पता है। प्रकाश वर्ष के बारे में मैंने बता दिया है कि कितना होता है, देख लीजिए मैंने थ्योरी क्लास में बताया हुआ है। प्रकाश वर्ष क्या होता है, देखिए ऑप्शन को चेंज किया और ये यूपी लोअर सब मतलब पुलिस एसआई के फॉर्म में, एसआई में पूछा गया होगा। ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं। आगे देखिए, प्रकाश वर्ष निम्न में से किसकी इकाई है? सभी को पता है दूरी की इकाई है, झारखंड पीसीएस का क्वेश्चन है। उसके बाद प्रकाश से वर्ष का मात्रक क्या होता है? तो प्रकाश वर्ष का मात्रक क्या होता है? प्रकाश वर्ष का मात्रक होता है ऑप्शन नंबर सी दूरी। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है? दूरी का। उसके बाद देखिएगा, उसके बाद प्रकाश वर्ष है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? प्रकाश वर्ष फिर से घुमा के क्वेश्चन पूछा है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दूरी का, जो कि प्रकाश से एक वर्ष में तय करता है, मतलब एक वर्ष में जितना प्रकाश है, ये मैंने बताया थ्योरी के क्लास में, ठीक है। उसके बाद एक पार्सेक, एक पार्सेक के तारों से संबंधित दूरी को को मापने का मात्रक बराबर किसके होता है? तो ये होगा ना 3.25 प्रकाश वर्ष होगा। थ्योरी के क्लास में मैंने बताया था। और यहाँ पार्सेक को क्या लिखते हैं? पैरालेटिक्स सेकेंड, इसका आ, मतलब फुल फॉर्म होता है, ठीक है ना। कुछ कुछ बोलने में गलती गलती होता है तो उतना मुझे माफ़ कीजिएगा। आगे देखिएगा, वन पार्सेक का वैल्यू होता है three into ten to power sixteen metre और लाइट ईयर का वैल्यू मैंने पहले बता दिया है, तो इसे आप देख लीजिएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, ठीक है। थोड़ा मोबाइल हैंग हो गया है, हम्म, अब सही हो गया। वन पार्सेक का वैल्यू मैंने बताया हुआ है, लाइट ईयर का वैल्यू बताया हुआ है। पार्सेक प्रकाश वर्ष में ज़्यादा चांसेज है कि पूछे, ठीक है ना। मोबाइल थोड़ा सा हैंग हो गया, काम नहीं कर रहा है सही से, चलिए कोई बात नहीं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। वन पार्सेक होता है, दूरी का मात्रक होता है ना पार्सेक भी, ठीक है। पार्सेक किस लिए होता है काम, थ्योरी के क्लास में देखिएगा। आगे देखिएगा, आगे क्वेश्चन पूछा गया आपसे, आगे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है। तो आप लोगों को पता है सेंटीमीटर, मतलब कि एक सेंटीमीटर इक्वल टू में 0.39 इंच होता है, ठीक है। 0.39 से गुना कीजिएगा तो एक इंच प्राप्त होगा। समझ में आ गया आप लोग को। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 16। छह फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में ज्ञात करनी है, कैसे करेंगे? तो देखिएगा इसका डिस्क्रिप्शन देखते हैं, आंसर बाद में देखते हैं। ये आईएएस का क्वेश्चन है, 2008 में prelims में पूछा गया था आईएएस में। तो यहाँ देखिएगा वन नैनोमीटर का वैल्यू होता है ten to the power minus nine, एक फीट का वैल्यू होता है zero point three zero five metre, एक फीट का वैल्यू होता है नैनोमीटर में thirty point five into ten to the power seven convert करेंगे और छः फीट को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका वैल्यू एक सौ तिरासी गुना में ten to the power seven nanometre आ जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम। एक नैनोमीटर, एक नैनोमीटर होता है क्या? तो one nanometre ten to the power minus nine centimetre, ये आप लोग को पता है, ठीक है। आगे एक नैनोमीटर अभी मैंने बताया, रिपीट कर रहा है बार बार क्वेश्चन। एम्पियर मापने की किसकी इकाई है? तो विद्युत धारा सभी को पता है, ठीक है ना। विद्युत धारा के बारे में आप लोगों को पता है, ज्यादा कुछ हम लोग नहीं देखेंगे। मेगावाट बिजली के मापने की इकाई क्या है? तो option number A, option number A यहाँ दिया हुआ है, उत्पादित की की जाती है। मतलब मेगावाट क्या होती है? मेगावाट बिजली के नापने की इकाई जो उत्पादित की जाती है, ठीक है। इसके डिस्क्रिप्शन को देखते हैं हम लोग। मेगावाट बिजली को नापने की इकाई है जो कि विद्युत उत्पादन केंद्र से उत्पन्न की जाती है। एक megawatt ten to the power six watt के बराबर होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 21 को हम स्किप करेंगे, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21 का थ्योरी देख लेते हैं। त्वरण की गति, त्वरण किसी गति वस्तु के वेग प्रति एकांक समय अंतराल में होने वाले वाला परिवर्तन होता है। एक्सेलरेशन आपको पता है, एक्सेलरेशन आप लोग को पता है क्या होता है, आप लोग को पता है change in velocity with respect to time, यही होता है ना। तो इसका एसआई यूनिट क्या होता है एक्सेलरेशन का, metre per second square. Force का यूनिट होता है न्यूटन, और इंपल्स का मात्रा क्या होता है, न्यूटन सेकेंड होता है। वर्क का क्या होता है, जूल होता है। वर्क एनर्जी दोनों का जूल होता है। आगे, निम्न में से एसआई यूनिट में कौन सही सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, मतलब दाब और डाइन। ठीक है, ये सही सुमेलित नहीं है। आगे देखिए, दाब का एसआई मात्रक क्या है, पास्कल। सीजीएस प्रणाली में बल का मात्रक डाइन होता है। सीजीएस प्रणाली में बल का मात्रक क्या होता है, डाइन होता है। आगे देखिएगा, निम्न में से किस राशि का मात्रक नहीं है, तो निम्न में से किस राशि का मात्रक नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी विकृति, मतलब एरर का कोई मात्रक नहीं होता है। आगे देखिएगा, इसका थ्योरी देख लीजिएगा। किसी वस्तु की विमाय में आया परिवर्तन उस वस्तु की मूल्य विमा के अनुपात की विकृति कहते हैं। विकृति एक विमाहीन राशि है, अर्थात इसका मात्रक नहीं होता है। ठीक है, आगे देखिए, शक्ति के बारे में जान लेते हैं। क्वेश्चन बहुत लंबा है तो इसलिए नहीं देखेंगे, थ्योरी देख लेते हैं। शक्ति, पावर का मात्रक जूल पर सेकेंड होता है, जिसे वाट कहते हैं। नॉट समुद्री, नॉट समुद्री जहाज की गति मापने की इकाई होती है। नौ संचार में प्रयुक्त दूरी को नॉटिंगल मील में नापते हैं। कैलोरी उष्मा की मात्रा होती है। ठीक है, तो यहाँ आपको काफी क्वेश्चन के आंसर पता चल गए। उसके बाद भी लंबा लंबा जो क्वेश्चन है ना उसको मैं स्किप करूंगा, बट थ्योरी उसका देखेंगे। जूल कार्य और ऊर्जा का मात्रक होता है, ठीक है, जो कि मैंने पहले बताया था। एम्पियर, वाट, वोल्टेज एवं कैरी कैलोरी क्रमशः धारा, सामर्थ्य, विभवांतर और उष्मा का मात्रक है। विभवांतर मतलब वी होता है, पोटेंशियल डिफरेंस जिसको English में बोलते हैं। ठीक है, आगे देखिएगा, निम्न में से कौन सा सुमिलित नहीं है, तो इस क्वेश्चन का भी हम थ्योरी देखेंगे क्योंकि क्वेश्चन बहुत लंबा होता है। प्रकाश वर्ष समय की नहीं अपितु दूरी को मापा जाता है, ये आपको पता है। अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ के अनुसार प्रकाश वर्ष वह दूरी होती है जो प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय की जाती है। प्रकाश प्रश्नागत अन्य युग में सुमेलित नहीं है, तो यही क्वेश्चन पूछा गया था। एंगस्ट्रॉम इकाई होती है किसकी, तो आपको पता है एंगस्ट्रॉम में क्या मापा जाता है, वेवलेंथ मापा जाता है, तरंग दैर्ध्य मापा जाता है। ठीक है, आगे देखिएगा, वन एंगस्ट्रॉम इक्वल टू में ten to power minus ten की होता है ना वेवलेंथ मापने के लिए। वन हॉर्स पावर ये Railway के exam में पूछा जाता है, तो सात सौ छियालीस वाट के इक्वल होता है। ठीक है, अब यहाँ कुछ थ्योरी में कुछ जानने लायक बात लिखा है कि नहीं देखते हैं। वन वाट इक्वल टू में वन जूल पर सेकेंड होता है। किसी कर्ता द्वारा कार्य करने की दर को उस शक्ति का सामर्थ्य पावर कहते हैं। शक्ति का मात्रक जूल सेकेंड होता है जिसे वाट भी कहते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। द्रव्य यांत्रिक फ्लूइड्स के संदर्भ में मैक संख्या किसी माध्यम में सापेक्ष वस्तु के वेग तथा उससे माध्यम, माध्यम लिखा हुआ है, मध्यम मैंने गलती से बोला, माध्यम में ध्वनि की चाल का अनुपात होता है। अतः मैक उच्च वेग को प्रदर्शित करने के लिए प्रयुक्त होता है। तरंग दैर्ध्य का मापन एंगस्ट्रॉम किया जाता है, जबकि दाब का मात्रक है पास्कल तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। ठीक है, आगे अगला क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन नंबर तीस, छत्तीसगढ़ पीसीएस का क्वेश्चन है। जूल ऊर्जा की जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, मतलब दबाव। आपको बताना है जूल क्या होता है, ऊर्जा का यूनिट होता है ना, तो पास्कल का क्या किसका होता है, तो दबाव का होता है, प्रेशर का होता है। वन माइक्रोन, माइक्रोन जहां आ गया ten to the power six है या ten to the power three, मतलब ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और ten to the power three क्यों हुआ, क्योंकि उसको कन्वर्ट किया गया होगा। देखिए मीटर में था, क्यूब से मल्टीप्लाई किया गया, मिलीमीटर में बन गया, तो बन गया ना। आगे देखिएगा, एक माइक्रोन लंबाई प्रदर्शित करता है किसको, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ten to the power minus four. ये भी ten to the power minus six ही होगा, बट इसको सेंटीमीटर में बनाया गया ना मीटर से, इसलिए ये कन्वर्ट हो गया। यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है, म्यू से इसको डिनोट किया जाता है। तैंतीसवां क्वेश्चन सुमिलित करना है, तो इसलिए हम लोग इसका डिस्क्रिप्शन देखेंगे। सेल्सियस ताप को मापने का मात्रक है उष्मा, उष्मा हीट का मात्रक कैलोरी होता है। नौ, नौ संचार में प्रयुक्त दूरी को मापने की इकाई समुद्री मील है, ठीक है, ये हमने पूरा देखा था। एक अश्व शक्ति सात सौ छियालीस वाट होता है, हॉर्स पावर। ध्वनि की प्रबलता डेसिबल में मापी जाती है। तो देखिए एक क्वेश्चन था और वहां पे कितने क्वेश्चन का आंसर हम लोग को मिल गया। शक्ति का मात्रक जूल पर सेकंड होता है, जिसे वाट में कहते हैं, और हीट का पता ही है कि कैलोरी होता है, ठीक है। आगे देखिए, तो मैं कोशिश करूंगा कि यूपीएससी की भी कुछ क्वेश्चन आप लोग को करवा दूं, ठीक है ना। निम्न में से कौन सी एक उष्मा की इकाई नहीं है, तो निम्न में से कौन सी एक उष्मा की इकाई नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, मतलब option number D watt. Watt आप लोगों को पता है किसकी इकाई होती है, ठीक है, उष्मा की इकाई नहीं है वाट। आगे देखिए, उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है, एनर्जी है, जो कि पदार्थों के मध्य मध्य तापांतर को व्यक्त करती है। उष्मा एक स्थान से दूसरा स्थान को स्थानांतरित नहीं होती है। यह यह स्थानांतरण हमेशा अधिक ताप वाले पदार्थ से कम ताप वाले पदार्थ में होती है। जैसे कि पता है आपको कि जिसके कम ताप वाले में उष्मा ज़्यादा तेजी से फ्लो हो जाएगा। उष्मा का मापन calorie, kilo calorie, joule, kilo joule में किया जाता है। वाट शक्ति को मापने के लिए प्रयुक्त की जाती है। एक वाट इक्वल टू में जूल पर सेकेंड होता है। उसके बाद उष्मा की इकाई निम्न में से कौन सी नहीं है, तो उष्मा की इकाई कौन सी नहीं है, तो सेंटीग्रेड, सेंटीग्रेड नहीं होगी ना, क्योंकि यह टेम्परेचर का होता है।
ठीक है, तो ये हम लोग को पता है। कैलोरी, जूल, अर्घ के बारे में नहीं पता होगा तो उसके बारे में मैं, मैं आप लोग को बता देता हूँ कि अर्घ का संबंध किससे है। कैलोरी, जूल और अर्घ उष्मा की इकाई है, ठीक है, तीनों उष्मा की इकाई है। उष्मा ऊर्जा का एक रूप है। जब ऊर्जा एक पिंड से दूसरे पिंड में पिंड में तापांतर के कारण स्थानांतरित होता है, मतलब जाती है, तब स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा उष्मा कहलाती है, ठीक है। उष्मा फ्लो हुआ उसमें, तो हम लोग ऐसा बोलते हैं। वन की किलोमीटर दूरी का मतलब क्या होता है, तो सभी को पता है, बच्चों वाला क्वेश्चन है, एक हज़ार मीटर, ठीक है। बिहार के पीसीएस exam में पूछा गया है, तो ये पता है, इस क्वेश्चन को हटा देते हैं। एक पिकोमीटर, मैंने बताया पिकोमीटर कितने के बराबर होता है, ten to the power minus twelve gram के बराबर होता है, ठीक है। यहां देख लीजिएगा, मैंने सब थ्योरी में आप लोग को बता दिया है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अब मुझे लगता है कि सभी क्वेश्चन यहाँ खत्म हो गए, ठीक है। अब यहाँ हम देखते हैं एक टॉपिक है, यहाँ पे देखिएगा, ये टॉपिक मैंने आप लोगों को बताया नहीं था, ये टॉपिक exam में पूछा जा सकता है। पूछा गया है कि जो अल्टीमीटर होता है किस काम में आता है, तो ऊंचाई का ऊंचाई का मापक है। बैरोमीटर वायुमंडलीय प्रेशर को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करता है। कार्डियोग्राम हृदय की गति को की जांच करता है। हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर द्रव्य का अपेक्षित घनत्व को जांच करता है। नैनोमीटर, देखिएगा क्या लिखा हुआ है, मैनोमीटर। मैनोमीटर क्या करता है देखते हैं। मैनोमीटर काम करता है गैस के प्रेशर को मेजर करता है। रेन गेज वर्षा का मात्रक है। रिक्टर स्केल भूकंप की तीव्रता का, लैक्टोमीटर दूध की शुद्धता का, फैदोमीटर समुद्र की गहराई का, एनीमोमीटर हवा की शक्ति तथा गति का मापक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता मतलब नमी कितना है उसको मेजर करता है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे सिस्मोग्राफ है, भूकंप के मापी यंत्र है। सेक्सटेंट आकाशीय पिंड की कोणीय दूरी की माप करता है। आमीटर विद्युत धारा की मेजरमेंट करता है। उसके बाद ऑडियोमीटर सभी को पता है, पहियों पहियों द्वारा तय की गई दूरी को मेजर करता है। क्रेस्कोग्राफ है, पौधों की वृद्धि को मेजर करता है। गैल्वेनोमीटर विद्युत धारा की प्रबलता को माप करता है। और ये देखिएगा स्पिग्मोमीटर रक्तदाब को माप मापक है। पायरोमीटर उच्च ताप का मापक है। हाइड्रोमीटर हाइड्रोफोन पानी के घनत्व की मात्रक है, माप करता है। टैकोमीटर टैकोमीटर वायुयान तथा मोटर बोटों की गति को माप मापता है, ठीक है ना, इस गति को मेजरमेंट करता है ये। आगे देखिए, थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट मेजर करता है ताप नियंत्रण करने में। गायरोस्कोप है घूमती हुई वस्तु की गति को मापने में। स्टे, स्टे, स्टेथोस्कोप देख लीजिएगा हृदय की गति और फेफड़ों की गति को सुनने में, ठीक है, जो डॉक्टर लोग के पास होता है। डायलिसिस गुर्दे खराब होने की अवस्था में रक्त शोधन में। रेडिएटर, रेडिएटर वाहन के इंजन को ठंडा करने में। जाइला, जाइलोफोन ध्वनि उत्पादन में। पेटेंट पेटेंट द्रव्य की निश्चित मात्रा मापने में।
पेसमेकर हृदय स्पंदन में, क्रोमोमीटर, क्रोमोमीटर जलयानों पर समय का सही पता लगाने में, साइट्रोटन, साइट्रोटन कृत्रिम मौसम का निर्माण करने में, पाइकोमीटर दूर की वस्तु को ताप को मापने, अपवर्तित गति कर रही वस्तुओं का वेग मापने में, उसके बाद डिक्टाफोन बातचीत रिकॉर्ड करने तथा पुनः सुनने में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक्यूमोमीटर, एक्यूमुलेटर विद्युत ऊर्जा संग्रहण में, उसके बाद कैलकुलेटर, कैलकुलेटर विद्युत धारा की दिशा को बदलने में, ऑडोमीटर गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी को अभिलेखित करने में, कैलकुलेटर, कैलकुलेटर इंजन में पेट्रोल, इंजन में पेट्रोल में वायु का निश्चित भाग मिलाने में, ठीक है, और ग्रेवीमीटर जल में उपस्थित तेल क्षेत्र का पता लगाने में, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने इस वीडियो में करने का कोशिश किया और मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर मेजरमेंट और डायमेंशन से इससे बाहर कुछ भी पूछा जाएगा, कोई भी टॉपिक आपसे पूछा जाएगा। जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी मैंने बता दिया Railway NTPC को ध्यान में रख के। तो और बाकी सभी exam के लिए इंपॉर्टेंट है, बट Railway के लिए मैंने एक प्रॉपर नोट्स तैयार किया, उस हिसाब से मैंने आप लोगों को बता दिया। इसी तरह के क्लास के लिए आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत मैंने किया नोट्स बनाने में, दो चार बुक का मैंने यूज किया, घटना चक्र, ज्ञान विज्ञान, लूसेंट और क्राउन, इन चारों बुक से मिलाकर मैंने इस नोट्स को तैयार किया, ठीक है ना। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो डेली आपको जो क्लास का टाइमिंग देखने को मिलेगा वो छः और आठ बजे शाम में आपको देखने को मिलेगा। एक दिन आपको जीएस देखने को मिलेगा, मतलब General Science, क्योंकि आप लोग को पता है कि दस से कम से कम बारह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और एक दिन आपको gk देखने को मिलेगा जहां से दस नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। जो current affairs होगा वो आपको मंथली बेसिस पे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं करवाऊंगा, जो कि एनटीपीसी के लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। बहुत ही ध्या-, बहुत ही ध्यान से, बहुत ही दिमाग से हम लोग को स्टडी करना है, ठीक है ना। चलिए ठीक है, तो इस वीडियो को फिलहाल यहीं पे खत्म करते हैं। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग को काफी अच्छा रहा है। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.